ए relation जो कि अपने पास एक ए सेट दिया है, सॉरी पहले अपने को ए सेट दिया हुआ जो कि गिवन है, ठीक है। तो ए सेट आ गया जिसके अंदर एलिमेंट्स हमें दिए हैं वन टू फोर्टीन तक, और इसके बाद में डिफाइन ए relation है जो कि कहाँ से ए टू ए तक है, ठीक है। यानी कि एक relation डिफाइन है जो कि ए टू ए तक है, यहाँ तक, ठीक है। इसके बाद में देखिएगा कि क्या है, इसमें अपने को एक relation आर दिया हुआ है जो कि इस प्रकार से अपने को किस में सेट बिल्डर फॉर्म में अपने को दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए write down the domain element, और आपको पता है भाई को डोमेन एलिमेंट और रेंज अपने पास पूछी हुई है, कोई दिक्कत नहीं है। और ये लाइन थोड़ी वापस से रिपीट हो गई, इसका कुछ अपने को ध्यान नहीं देनी है, ठीक है। अब देखते हैं भाई, ठीक है। अब देखिएगा कि अपने को गिवन क्या क्या है वो देखते हैं भाई। पहले सॉल्यूशन से पहले जो अपने को गिवन है वो लिखते हैं भाई, ठीक है। यहाँ से ए एक आपको सेट दिया हुआ है जिसमें वन टू थ्री और फोर्टीन तक के एलिमेंट्स दिए हुए हैं, ठीक है। फिर आपको देखिएगा कि इसमें एक relation भी दिया हुआ है जो कि क्या है भाई, ए टू ए पे डिफाइन एक relation है आपका। और इसी relation का देखिएगा कि अपने को एक relation क्या है भाई आपका, वो relation है एक्स वाई सच दैट वो क्या है भाई थ्री एक्स माइनस का वाई इक्वल टू जीरो है, ठीक है, where x and y belonging to A, यानी कि ए में से आ रहे हैं, ठीक है, यानी ए में से आ रहे हैं। अब अपने को इस प्रकार का एक relation देखना है भाई, ये वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड करें, इस प्रकार का एक सेट लाना है अपने को, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हो, सबसे ज़्यादा इजी समझने आएगा जब हम इसकी फ़ोटो देखेंगे इस relation की, ठीक है। इस relation, अब हम देखिएगा कि जो हमने डायग्राम मेथड जो अपना एरो मेथड जो अपनाया था वो यहीं पे अपनाने वाले हैं। कैसे भाई, कि यहाँ पे एक आपके लिए इस प्रकार से एक ये गोला आएगा, आपके लिए ये गोला आएगा, जिसमें आपको एलिमेंट देने one two three four five six seven eight से लेके फोर्टीन तक, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे one two three four five six seven eight nine, फिर आपके लिए देखिएगा कि टेन आ जाएगा, फिर आपके लिए ट्वेल्व भी आ जाएगा, फिर आपके लिए देखिए फोर्टीन, फोर्टीन तक आ गए, ठीक है। और यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, इलेवन आ जाएगा, ठीक है भाई, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन और फोर्टीन नीचे तक। नीचे तो अपने को दिया हुआ ही नहीं है ना भाई, नीचे अपने को ए सेट तो गिवन ही है, यहाँ पे ये ए सेट है, यहाँ पे भी ए सेट है, या आपको relation आपको यहाँ पे दिया हुआ है। अब इस relation को कौन कौन सा एलिमेंट ले रहे हैं वो देखिएगा कि पहले अपने को एक्स बिलोंग करता है ए में से, स्टार्टिंग कहाँ से करते हैं हम, वन से करते हैं भाई, ठीक है। अब इस relation को थोड़ा सा नीचे आप क्या लिख सकते हो, सोल्व करने के तरीके से आप इसको थ्री एक्स ये भी लिख सकते हो, ठीक है, ये लिखना है। अब आपको पता चल गया कि ये क्या होगा, एक्स को वन देंगे यहाँ से, तो एक्स को वन देंगे तो आपके लिए देखिए जैसे आप यहाँ पे x equal to one put करोगे, ठीक है, x इक्वल टू वन रखोगे तो y इक्वल टू आपके लिए थ्री आएगा। जैसे आप x इक्वल टू टू रखोगे तो y इक्वल टू आपके लिए सिक्स आएगा। x इक्वल टू थ्री रखोगे तो y इक्वल टू कितना आएगा भाई, नाइन आएगा। और x इक्वल टू फोर आएगा तो आपके लिए y इक्वल टू कितना आएगा, ट्वेल्व आएगा। और x इक्वल टू फाइव रखोगे तो y इक्वल टू आपके लिए क्या आएगा भाई, फिफ्टीन आएगा, ठीक है। अब देखिएगा कि y, y कहाँ पे बिलोंग कर रहा है, अपना a में से ही तो बिलोंग कर रहा है, और ये अपने पास देखिएगा कि a है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये अपने पास देखिए x और y की एक टेबल बन गई जिसके अंदर वैल्यूज आ गई। अब हम देखते हैं भाई इसमें देखिए वन कहाँ पे मैप कर रहा है भाई, वन किसके साथ अपना संबंध बना रहा है, इसका संबंधी कौन है भाई, थ्री है भाई, ठीक है, इसका संबंधी ये थ्री है। चलो ठीक है, इसको अच्छे से भाई इससे करते हैं। देखिए वन का संबंधी कौन है, थ्री, और यहाँ से टू का संबंधी कौन है, सिक्स, और यहाँ से थ्री का संबंधी कौन है, नाइन, और यहाँ से फोर का संबंधी कौन है, ट्वेल्व, और यहाँ से फाइव का संबंधी कौन है भाई, यहाँ पे तो है ही नहीं, फाइव का संबंधी क्या होना चाहिए था, यहाँ पे होना चाहिए था अपना क्या, फिफ्टीन है भाई, फिफ्टीन होना चाहिए था, लेकिन तो फिफ्टीन तो अपनी को डोमेन के अंदर ही नहीं है, क्या नहीं, को डोमेन के अंदर ही नहीं है, फिफ्टीन आपका को डोमेन के अंदर ही नहीं है, यानी कि ये इसका पार्ट ही नहीं है, पार्ट ही नहीं है तो भाई ये कहाँ से मैप करने आ जाएंगे। इसका मतलब ये जो अप, अपनों ने ये जो लिखा है, इसका मतलब ये फिफ्टीन आपका यहाँ का एलिमेंट ही नहीं है, तो इसको हटा दो, हटा दो बस। इसके अंदर देखो अब हम डोमेन में ये देख रहे थे कि जो अपने पास relation के ऑर्डर्ड पेयर में जो फर्स्ट कंपोनेंट आते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, डोमेन बोलते हैं। रेंज किसको बोलते हैं, जिसके फर्स्ट जो एलिमेंट उनके क्रॉसपॉन्डिंग जो भी मैप आएगा, यानी कि इधर जितनी भी फोटो बनेगी उनको हम क्या बोलते हैं भाई, रेंज बोलते हैं। और ये जो पूरा इधर वाला जो राइट साइड वाला जो भी सेट आएगा इस डायग्राम के अंदर उसको हम बोलते हैं भाई डोमेन। समझ में आई। तो अब हम इस relation को लिखते हैं भाई, relation में किस तरीके से रोस्टर फॉर्म में एलिमेंट्स हैं भाई। यहाँ से यहाँ पे आएगा वन थ्री, फिर आएगा क्या आएगा टू सिक्स, फिर आएगा थ्री नाइन, फिर आपका आएगा फोर ट्वेल्व, फिर आपका देखिए फाइव तो आएगा नहीं क्योंकि फाइव दे, देते ही आप कहाँ पे चले जाओगे, आउट ऑफ को डोमेन चले जाओगे। इसका मतलब ये आपके लिए आपका relation है। अब इस relation में जो आपके फर्स्ट जो एलिमेंट्स हैं वो आपके क्या हैं, डोमेन। तो डोमेन क्या आएगा यहाँ से भाई, अब आपको यहाँ से क्या बताना है भाई, डोमेन। अब डोमेन की Definition आप जानते हो, ये जो फर्स्ट एलिमेंट्स हैं ये इसके ऑर्डर्ड पेयर में ये आपके लिए क्या होंगे, डोमेन का काम करेंगे, वन टू थ्री फोर, ठीक है। इसके बाद में आपको चाहिए रेंज। अब इनके क्रॉसपॉन्डिंग जो भी मैप आ रहा है आपका, वो आपके लिए क्या होगा भाई, वो आपके लिए क्या होगा, वो आपके लिए रेंज का काम करेगा। और क्या करेगा, इनका क्या होंगे, वो संबंधी होंगे भाई। और ये नाइन है और ये कितना जगह ट्वेल्व है, ये इनके क्या है, संबंधी है भाई, ठीक है। relation का मतलब ही संबंध होता है भाई, तो ये इनके क्या है, संबंधी है। अब इनके लिए आपको पता भी को डोमेन आपके लिए पूरा ये सेट है, तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए भाई। को डोमेन क्या है आपका, को डोमेन आपके लिए वन टू थ्री फोर और ये कहाँ तक चला गया फोर्टीन, जो कि ए के इक्वल है। ये आपके लिए क्या आ गया, को डोमेन। तो इस तरीके से हम पहले वाले क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, ठीक है, जिसमें आपको आई होप समझ में आया होगा कि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, कि यहाँ पे अपने लिए देखिएगा कि जो आपके लिए क्या है भाई, को डोमेन क्या है, यानी कि डोमेन कैसे डिफाइन कर रहे हैं, रेंज कैसे ला रहे हैं, को डोमेन कैसे ला रहे हैं, ठीक है, ये सब है। तो यहाँ तक कि आई होप आपको बातें क्लियर होंगी।